स्टार्ट। महामारी से निपटने के तौर तरीकों को लेकर केंद्र सरकार के रवैये पर सुप्रीम कोर्ट ने गहरी नाराजगी जताई। विराम। अदालत ने कहा कि ऑक्सीजन के बिना लोग दम तोड़ रहे हैं, एक एक सिलेंडर के लिए लंबी कतारें लग रही हैं, लोग रो रहे हैं, जबकि केंद्र सरकार लगातार ऑक्सीजन की कमी नहीं होने का दावा कर रही है। लेकिन हालात हकीकत को बयां करने के लिए काफ़ी है। अदालत ने यहां तक कहा कि यह वक्त सियासत का नहीं है, यह समय लोगों की जान बचाने का है। अदालतों की चिंता वाजिब है, लोग गुहार लगाएं भी तो किसके सामने। विराम। गौरतलब है कि सर्वोच्च अदालत ने तेईस अप्रैल को मामले का स्वतः संज्ञान लिया था। ऑक्सीजन की कमी पर दिल्ली High Court भी केंद्र और दिल्ली सरकार को जरूरी निर्देश दे चुका है। लेकिन हैरत की बात है कि बड़ी अदालतों की इतनी सक्रियता और सतत निगरानी के बावजूद हालात जस के तस हैं, रत्ती भर फर्क नहीं पड़ा। विराम। ऑक्सीजन का संकट बना हुआ है और इसलिए दिल्ली High Court ने गुरुवार को केंद्र सरकार से पूछा कि आखिर क्यों नहीं अस्पतालों को ऑक्सीजन की आपूर्ति हो पा रही है। पर सरकारों के पास ऐसे सवालों का कोई ठोस जवाब नहीं है, बल्कि केंद्र और राज्य ऑक्सीजन की कमी और आपूर्ति के मुद्दे पर एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ने में लगे हैं। पैरा। ऑक्सीजन संकट के मुद्दे पर केंद्र और राज्यों, खासतौर से दिल्ली सरकार के बीच टकराव विचलित करने वाला है। हजारों लोगों की मौतों के बाद भी सरकारें संवेदनहीनता दिखा रही हैं। सरकारों का ऐसा निष्ठुर रवैया सरकारी कार्य समिति की झलक देता है, वरना क्या कारण है कि हफ्ते भर के भीतर ऑक्सीजन आपूर्ति का सिलसिला नहीं बन पाया। विराम। दिल्ली सरकार कह रही है कि केंद्र जरूरत से काफ़ी कम ऑक्सीजन दे रहा है, जबकि केंद्र कह रहा है कि दिल्ली सरकार टैंकरों का बंदोबस्त नहीं कर पा रही। बहुत संभव है कि इसलिए सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा कि इस मुद्दे पर सियासत न हो। टैंकरों का इंतजाम में दिल्ली सरकार को अगर समस्या आ भी रही है तो मदद के लिए केंद्र को आगे आना चाहिए। ऑक्सीजन आवंटन के मुद्दे पर भी High Court ने केंद्र से पूछा कि आखिर दिल्ली को उसकी मांग के मुताबिक ऑक्सीजन क्यों नहीं मिल रही, जबकि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश को मांग से ज़्यादा ऑक्सीजन आवंटित कर दी गई। विराम अगर अदालत केंद्र से ऐसे सवाल पूछ रही है तो निश्चित रूप से उसे कहीं उसके फैसले में कुछ तो गलत लग रहा है। विराम पैरा टीकों के अलग अलग दाम को लेकर भी सुप्रीम कोर्ट ने सवाल पूछे हैं। कंपनियों ने जिस तरह से मेलभाव की नौबत खड़ी कर दी उसे कहीं से उचित नहीं कहा जा सकता। राज्यों को अलग दाम पर और केंद्र को उससे भी सस्ता टीका देने की बात है। सर्वोच्च अदालत को यह खटका है। विराम टीके के दाम से लेकर टीकाकरण अभियान को लेकर फैसले हड़बड़ी में हुए लगते हैं। विराम वरना राज्य क्यों एक मई से 18 साल से ऊपर के लोगों को टीका लगाने के मामले में हाथ खड़े कर देते। विराम क्यों अदालत को यह छोड़ा कहना पड़ा कि राज्यों को टीका मुहैया कराने का फैसला कंपनियों पर नहीं छोड़ा जा सकता, यह केंद्र के निर्माण में होना चाहिए। अदालत का यह सवाल भी तार्किक ही है कि केंद्र सरकार सारे टीके क्यों नहीं खरीद रही। टीका निर्माताओं की खुली छूट देना उनकी मनमानी को बढ़ावा देना होगा। अदालत ने सभी लोगों को मुफ्त में टीका लगाने के बारे में भी विचार करने को कहा है। बेशक इस वक्त सरकारें लाचारी की हालत में हैं, ऐसे में अदालतें सरकारों की जिम्मेदारी का ही भान करवा रही है। पैरा।
संकट में पड़े लोगों की सहायता पहुंचाना सरकारों की जिम्मेदारी होती है। इस क्रम में यह देखना जरूरी नहीं होता कि किसी प्रभावित व्यक्ति ने मदद की मांग की है या नहीं, लेकिन कई बार संकट का दायरा बड़ा होता है और लोगों के सामने सरकार से मदद मिलने का इंतज़ार करने के बजाय उससे अपने स्तर पर निपटना प्राथमिक चुनौती होती है। विराम कभी ऐसा भी हो सकता है कि सरकारी व्यवस्था में लापरवाही, कोताही या फिर कमी की वजह से संकट गहरा जाता है। ऐसी स्थिति में एक सभ्य समाज में अपने आप मानवीय आधार पर एक दूसरे की मदद का एक असंगठित तंत्र काम करना शुरू कर देता है और हर संवेदनशील व्यक्ति अपनी सीमा में किसी ज़रूरतमंद की मदद करता है या ज़रूरी सूचनाएं पहुंचाता है। किसी भी समाज में इस तरह मदद की भावना को लोगों के संवेदनशील और मानवीय मूल्यों के प्रति जागरूक होने के तौर पर देखा जाना चाहिए। विडंबना यह है कि कई बार सरकारें इस तरह की गतिविधियों को खुद को कटघरे में खड़ा करने के तौर पर देखने लगती हैं। सवाल है कि जो काम करना सरकार की जिम्मेदारी है, उसमें नाकाम होने पर शर्मिंदगी महसूस करने के बजाय वह उल्टे एक दूसरे की मदद करने वाली जनता पर शिकंजा कसना क्यों शुरू कर देती है। पैरा शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने इसी रवैये पर तीखा सवाल उठाया कि कोई भी राज्य कोविड नाइन्टीन के बारे में सूचनाओं के प्रसार पर शिकंजा नहीं कस सकता है और इंटरनेट पर मदद की गुहार लगा रहे नागरिकों को यह सोचकर चुप नहीं कराया जा सकता कि वे गलत शिकायत कर रहे हैं। अदालत ने यहां तक कहा कि सोशल मीडिया पर लोगों से मदद के आह्वान सहित सूचना के स्वतंत्र प्रवाह को रोकने के किसी भी प्रयास को न्यायालय की अवमानना माना जाएगा। विराम शीर्ष अदालत का यह फैसला हाल ही में उत्तर प्रदेश प्रशासन के उस फैसले के संदर्भ में आया है जिसमें कहा गया कि सोशल मीडिया पर महामारी के संबंध में कोई झूठी खबर फैलाने के आरोप में राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत मुकदमा चलाया जाएगा। विराम। एक खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश में एक व्यक्ति ने अपनी अठासी वर्षीय बीमार दादा को ऑक्सीजन मुहैया कराने के लिए सोशल मीडिया पर मदद मांगी थी और पुलिस ने डर फैलाने का आरोप लगाकर उसके खिलाफ महामारी अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। पैरा। उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश मदन बी लोकुर ने एक व्याख्यान में इस पर ठीक ही सवाल उठाया कि इस तरह मदद मांगने वाला व्यक्ति क्या कोई अपराध कर रहा है। उन्होंने कहा कि दरअसल ये तरीके और साधन हैं जिनके जरिए बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में कटौती की जा रही है। विराम। दरअसल पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमितों के इलाज के लिए अस्पतालों में बिस्तरों और ऑक्सीजन की कमी एक बड़ी समस्या बनी हुई है। जाहिर है यह स्थिति सरकार और समूचे स्वास्थ्य तंत्र के चरमरा जाने की वजह से आई है। ऐसे में लोग सोशल मीडिया के जरिए बीमारी की वजह से संकट में पड़े लोगों के लिए ऑक्सीजन या बिस्तर मुहैया कराने के लिए मदद की गुहार लगा रहे हैं। विराम।